इस प्रचाइब आया है है कि इसरी एक कि देखेंगे नमस्कार मैं हो दिन खान आप देख रहे हैं प्रहाटांज उत्तर परदेश के बुलंद सहर में गोकसी के सक में ऐसे हिंसा भणकी के एक पुलिस कर्मी और एक आम नागरिक की मौत हो गई गोकसी की सक में तीन गाओं की भीड़ी इस तरह भणकी की जान लेने पर उतारू हो गई उपद्रोईयों ने ऐसा कोहरा मचाया कि दरजनों वाहनों को आग के हवाले कर दिया उपद्रोईयों की भीड़ी ने एक नागरिक और एक इस्पेक्टर सुबोत कुमार सिंग की जान ले ली इस मामले में चार F.I.R. दर्ज कराई गई है और चार लोगों को हिरासत में लिया गया है F.I.R. के मुताबिक इस्पेक्टर सुबोत कुमार सिंग की हत्या यानि भीड की हिंसा के मामले में योगे सराज को मुख्य आरूपी बनाया गया है बुलंद सहर हिंसा में योगे सराज मुख्य आरूपी है और यहीं गौकसी मामले में सिकायत करता भी है योगे सराज का संबंध बजरंग दल से है जो जिला संयोजक बताया जा रहा है जो S.S.P. बुलंचेर ने मुझे बताया यहां भी F.S.L. की रिपोर्ट आने वाली है बस आप इस समय F.S.L. के पास अलड़ी रिपोर्ट गई है अगर आदे गंटे आप एट करते तो F.S.L. की रिपोर्ट भी बरिपास आदे बुलंचेर में गोकसी की खबर पर भीड की हिंसा के मामले में 27 लोग नामजद किये गया है इन पर 17 धाराओं में मुकत्मा दर्ज किया गया है यानि भीड की हिंसा मामले में योगे सराज के साथ-साथ करीब 80-90 लोगों के खिलाफ F.S.R. दर्ज की गई है इन में 27 लोग नामजद हैं तो वहीं 50-60 लोग आग्यात हैं भीड हिंसा मामले में पुलिस ने अब तक 4 लोगों को गिरफतार किया है और 4 को हिरासत में लिया है इस मामले में समिस्पेक्टर सुभास चंदर ने F.I.R. दर्ज कराई है मुख्य आरोपी योगेस राज पर आरोप है कि योगेस भीड को बार बार उक्सा रहा था जिसकी वजह से भीड उग्र हो गई भीड हिंसा का मुख्य आरोपी योगेस राज ने भी गोकसी मामले में F.I.R. दर्ज कराई है योगेस ने जो याफायार दर्ज कराई है उसमें साथ लोगों को आरोपी बनाया गया है तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रही है परहार टाइम्स